हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Mithalesh gardening. Friends, अगर आप लोग भी अगर अपने गुलाब पे बहुत बड़े बड़े फ्लावर्स पाना चाहते हो और बहुत सारी कलियाँ पाना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और चैनल पे नहीं हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से अपने जो गुलाब का फ्लावर है उस पर बहुत ही अच्छे से फ्लावर्स पा सकते हो और बहुत बड़े साइज़ का। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर कलियाँ जो हैं निकल कर आ रहा है, देख सकते हो। और इसका जो फ्लावर है काफ़ी बड़ा बड़ा खिला हुआ है, देख सकते हो, जो कि बिल्कुल देसी रोज़ हैं, देख सकते हो। इसमें बहुत ही खुशबू है, देख सकते हो, बहुत ही अच्छे तरीके से फ्लावर्स दे रहे हैं, देख सकते हो किस तरह से इसका फ्लावर का साइज़ है बड़ा बड़ा, देख सकते हो। चलिए मैं आप लोग बताना स्टार्ट कर देता हूँ कि यहाँ पर अगर आप लोगों का जो गुलाब का प्लांट्स है, अगर आप लोग उस पर कटिंग नहीं किए हों तो उस पर कटिंग ज़रूर कर देना है ताकि इसके पौधे का अच्छे से विकास हो सके। और अगर आप लोग इसे गमले पे लगाए हो तो इसे आप लोगों को गमले पे उसका जो ऊपरी का हिस्सा मिट्टी है उसे आप लोगों को निकाल देना है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, उसके जो जड़ है उसको, बहुत सारे ऐसे जड़ होते हैं जो अस्थायी होते हैं, उन लोगों को उसको यानी कि आप लोगों को काट देना है, ठीक है। सभी जड़ को नहीं काटना है, मेन जड़ को छोड़कर बाकी जो रूट से निकले रहेंगे उस लोगों उसको ना आप लोगों को काट देना है, जिससे उसका बढ़वार जो है काफ़ी अच्छे से होगा और उसका वृद्धि भी अच्छे से होगा। और आप लोगों को जैसा है ये देखिए, जैसे कि ये रहा, इसका फ्लावर अगर झड़ गया तो हम लोग क्या करना है, इसको यहाँ से रिमूव कर देना है, यहाँ से इसको हटा देना है, ठीक है। तो ये जो कलियाँ हैं इनका विकास अच्छे से होगा, इसलिए हम लोगों को ज़रूरी है कि ये जो पेटल सब फूल चुके हैं उसको हमको यहाँ से रिमूव कर देना है ताकि जो ये वाले बर्ड्स हैं उसका अच्छे से विकास हो सके, तभी हमारा जो प्लांट्स है वो सक्सेस हो पाएगा और अच्छे से फ्लावर्स देगा। जैसे कि देख सकते हो मैंने यहाँ पर बहुत ही अच्छे से इसका ग्रो कर रहा है इसका। और एक रीज़न आता है कि आप लोग इसमें क्या खाद देते हो। मैं देखिए यहाँ पर इसके जड़ पे देख सकते हो, पहले आप लोगों को इसके जड़ के आसपास को दो से तीन दिन के लिए गड्ढा खोद के रख देना है ताकि उसमें वायु का अच्छे से आना जाना हो सके, ठीक है। तो आप लोग दो से तीन दिन को खोद कर रख लेना है। उसके बाद आप लोग क्या करना है, अगर आप लोगों के पास अगर गोबर की खाद है तो आप लोग उस पर गोबर की खाद डालिएगा। अगर आप लोगों के पास गोबर की खाद नहीं है, आप जो भी खाद यूज़ करते हो उसको यहाँ पर डाल देना है, रासायनिक खाद को छोड़कर, क्योंकि रासायनिक खाद अधिक अत्यधिक डाल दोगे तो पौधे की मरने की संभावना अधिक रह जाता है। इसलिए आप लोगों को हमेशा ध्यान देना है, आप लोग कार्बनिक खाद हैं उसका उपयोग किया करूँ, ठीक है। देख सकते हो हमारा जो roseflower बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है और बहुत ही अच्छे से फ्लावर्स दे रहे हैं। इस तरह से आप लोगों को अभी मार्च का सीज़न स्टार्ट हो चुका है तो आप लोगों को मार्च पे कटिंग ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि कटिंग करोगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से इस पर ग्रो करेगा। आप।